हेलो प्रेंड्स, आइम समयरा, प्लास सेवन्थ वन, फ्रॉम लालबाग गल्सिंटर कॉलेज, आज हम आपको बताने जा रहे हैं, घर में पड़े वेस माटीरियल से फ्लावर पॉट बनाना, तो लेट्स स्टार्ट, सब्से पहले हम एक पेपर लेंगे और इसको फोल्ड करे करेंगे, फिर इसको फैविकॉल की हेल्ट से हम चिपका लेंगे, देखिए अभी हमारा अच्छी तरह से चिपक गया है, अब हम इसको इसके उपर रखें, इसके साइज का सरकल काटेंगे, देखिए अभी हमारा सरकल बन गया है, अब हम इसको इसके साइज से एक इंच बड़ा काटेंगे, देखिए फ्रेंट्स हमारे सरकल कट गया है, लेकिन अभी हम इसको यूज नहीं करेंगे, देखिए फ्रेंट्स, अब हम इसके चोटे-चोटे पीसे काट लेंगे, देखिए फ्रेंट्स हम नहीं है, चोटे-चोटे पीसे काट लेंगे, अब हम इसमें फैविक और लगाएंगे, अगर हम माचिस की घीलों को लगाएंगे पहले सबसे बड़ी पिर उससे चोटी पिर उससे छोटी इसली तरफ पी लगाएंगे देखिए कुछ इस तरह से अब हम इसमें से एक्स्ट्रा पेपर और एक्स्ट्रा स्टिक्स काट लेंगे देखिए फ्रेंड्स हमने या पर बहुत सारी तयार करके रख ली है देखिए फ्रेंड्स हम इस फ्लावरपाट को लेके और इसमें प्लावरपाट को लेके और फ्लाविकॉड लगाएंगे और इसको इसक पर चिपका देंगे इसी तरह से हम ये सारे स्टिक्स इस फ्लावर पॉट पे चिपका देंगे देखे फ्रेंड्स हमारे फ्लावर पॉट कुछ इस तरह से दिखेगा देखे फ्रेंड्स अब हम इस सर्किल पे ग्लू लगा के फ्लावर पॉट को चिपकाएंगे अब देखिए यह हमारा बहुत अच्छी तरह से चिपक गिया है अब हम मैच इस्टिक पर प्रेविकॉल लगाके कुछ इस तरह से चिपकाएंगे इसे तरह हम सब मैच इस्टिक को पूरे सरकल में चिपकाएंगे देखिए फ्रेंट्स अभी हमारा अच्छी तरह से रेडी हो गया है अब इसमें जो एक्स्ट्रा पेपर है उसको हम सीजर की हेल्प से काट देंगे देखिए कुछ इस तरह इसरा पेपर को काट लेंगे देखिए फ्रेंट्स हमारा फ्लावर पॉट अच्छी तरह से रेडी हो गया है अब हम इसको साइट पर रख देते हैं और फ्लावर बनाने की तयारी करते हैं देखिए फ्रेंड्स फ्लावर बनाने के लिए हम कुछ कलरफुल पेपर लेंगे और उसको कुछ इस तरह से काट लेंगे हम इसको अधिया हैं भी हमारा तयार हो गया है अब हम इसको ट्रेंड की हेल्प से इसे बान लेंगे इसको हम इस तरह से खोल लेंगे और इसको फैविकॉल की हेल्प से हम चिपका लेंगे देखिए फ्रेंट्स अब यह हमारा रैडी हो गया है देखिए अगम सर्केल को इसमें चिपकाएंगे और यह पेपर की रोल करी डंडी को कुछ इस तरह से चिपका लेंगे देखिए फ्रेंट्स हमने कुछ फ्लावर इस तरह से रैडी कर लिए है चली फ्रेंट्स अब हम अपना फ्लावर पॉट डेकुरेट कर लेते हैं फ्रेंट्स इसके लिए हमने जो भी समान लिया है वो हमारा वेस्ट था प्रानी कॉपी के कवर थे वो देखिए फ्रेंट्स हमारा फ्लावर पॉट रैडी हो गया है अब हम इसमें अपने flowers लगाएंगे Friends इसको बनाने के लिए हमने कुछ भी नया समान नहीं लिया है यह सब हमारा waste material है जो आप सब के घर में भी होता है Friends, thanks for watching my video. Have a good day.